तो स्टूडेंट अभी तक जो हमने टॉपिक किया था, पिछला टॉपिक हमने किया था हिडन गुडविल का, ठीक है ना। और होप करता हूं आपको अभी तक जो भी मैंने एडमिशन के अंदर पढ़ाया आपको अच्छे से समझ आया होगा, ठीक है ना। अगर आपको ये अच्छे से समझ आया हो तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, ताकि मैं और मोटिवेट हूँ और आपको ऐसे ही मैं अच्छे से अच्छे वीडियो, अ, ब्रीफ वे में ढंग से समझा सकूँ, ठीक है ना। आपका एक कमेंट मेरे को पॉजिटिव कमेंट बहुत अच्छा मोटिवेट करता है और हमारा चैनल बहुत अच्छा बढ़ता है, ठीक है ना। तो एक ही रिक्वेस्ट है आपसे कि आपको अगर अच्छा लगे तो डेफिनेटली अपने कमेंट बॉक्स, मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है ना। अब हम लोग जो अगला टॉपिक इस video के अंदर पढ़ रहे हैं, we are starting with the topic revaluation of assets and liability, ठीक है ना। अब बेटा रिवैल्यूएशन का टॉपिक है ना, आपको ध्यान होगा हमने last chapter change in profit sharing ratio में भी पढ़ा था। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं। अब जो मैं नया टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूं इस video के अंदर, वो मैं कंसेप्ट डिस्कस कर रहा हूं रिवैल्यूएशन का, ठीक है ना। मैं रिवैल्यूएशन को आपको याद दिला देता हूं, अपन लोगों ने लास्ट टॉपिक में भी पढ़ा था रिवैल्यूएशन का टॉपिक, और वहां मैंने ये बताया था कि जब भी रेशियो चेंज होता है तो हम लोग असेट और लायबिलिटी को रिवैल्यू करते हैं, ठीक है ना। अब वही कंसेप्ट लगभग लगभग यहाँ पे भी हम लोग वापस करते हैं। मैं एक बार आपको ब्रीफ कंसेप्ट थोड़ा समझा देता हूँ। जैसे मान लो एक बहुत बेसिक एग्जांपल समझो, ए और बी दो पार्टनर थे, ये ऑलरेडी एक फर्म चला रहे थे मान लो पांच साल से, ठीक है ना। इनमें एक नया पार्टनर अज्यूम करो, लेट से अज्यूम करो इनमें एक नया पार्टनर एडमिट हुआ, पार्टनर सी इसके अंदर एडमिट होता है, ठीक है ना। ए और बी ऑलरेडी एक फर्म चला रहे थे पिछले पांच साल से और उनके अंदर एक नया पार्टनर एडमिट हुआ, मान लो इन्हें फर्म चालू की थी 2016 के अंदर, और 2020 के अंदर इनके अंदर एक नया पार्टनर एडमिट होता है, अज्यूम करो पार्टनर सी इसके अंदर एडमिट होता है, ठीक है ना। अब आप मेरे को एक बात बताओ, अगर ए और बी ऑलरेडी एक फर्म चला रहे थे पांच साल से 2016 से, 2020 में एक नए पार्टनर ने एडमिशन लिया इसके अंदर, ठीक है ना। इन लोगों ने क्या किया था, 2016 के अंदर अज्यूम करो एक जमीन खरीदी थी, एक लैंड परचेस किया था और वो पांच लाख रुपए का लैंड था, ठीक है। अब 2020 के अंदर मान लो उस जमीन की जो कीमत है वो 20 लाख रुपए हो चुकी है। अब आप एक बात बताओ, अगर वो पांच लाख रुपए की जमीन इनने खरीदी थी 2016 में, जो उसकी रियल कॉस्ट थी, बट अगर उसको आज मार्केट में बेचते हैं ना 20 लाख रुपए आते हैं। अब अगर ये आज इस पांच लाख रुपए की चीज को 20 लाख रुपए पे नहीं लेके आएंगे तो आप एक बात बताओ, कल से अगर सी इस फर्म में एडमिट हो गया तो उसका हर असेट पे राइट रहेगा, हर लायबिलिटी उसको पे करनी पड़ेगी। तो सी क्या बोलेगा कि वो लैंड आपकी बुक्स में कितने का चल रहा है, पांच लाख का, और मान लो 2022 के अंदर अपन ने उस जमीन को बेचा लेट से 25 लाख पे, तो सी बोलेगा ना मेरे को 20 लाख रुपए का फायदा चाहिए, 5 और 25 का डिफरेंस। अब आप बताओ इसमें 15 लाख का एप्रिसिएशन तो तब हुआ था जब सी पार्टनर था ही नहीं फर्म के अंदर।
तो नॉर्मली क्या होता है, जब भी कोई नया पार्टनर होता है, जिस दिन वो एडमिशन लेगा तो उस दिन तक का जो भी हिसाब किताब है 2020 तक का इनके बीच में ए और बी का जो भी हिसाब किताब है, जो भी लाइबिलिटी है, जो भी असेट है, उसको हम लोग मार्केट वैल्यू पे वापस लेके आते हैं। रीवैल्यू का मतलब क्या होता है? वापस से वैल्यू करना। अब 5 लाख और 20 लाख, मान लो 15 लाख रुपए का फायदा है, बच्चों अपन जमीन को बेच नहीं रहे बट उसको आज की वैल्यू पे लेकर बुक्स में लेकर आएंगे, ताकि कल से सी जब एडमिट होता है ना, सी का राइट सिर्फ 5 लाख पे होना चाहिए उसके एडमिशन के बाद की जो वैल्यू है, बट उसके एडमिशन के पहले की जो इंक्रीज है उसमें उसका राइट नहीं होना चाहिए। इसी तरह मान लो कोई क्रेडिटर्स है, उसको पेमेंट करना था सी के एडमिशन के पहले, और मान लो पेमेंट करना था 3 लाख रुपए, ठीक है। अब ए और बी ने पेमेंट नहीं करा और मान लो कल से सी ने एडमिट किया और सी को बोलते हैं भैया तुम भी इसको पेमेंट करो, तो सी बोलेगा ना भैया ये पुराना क्रेडिटर है, मैं क्यों उसको पे करूं। तो हमेशा ध्यान रखना, जब भी कोई फर्म का जब भी कोई फर्म के अंदर कोई नया पार्टनर एडमिट होता है तो एडमिशन पे हमेशा हम लोग क्या करते हैं, असेट्स और लाइबिलिटी को रीवैल्यू करते हैं। रीवैल्यू मतलब होता है दोबारा वैल्यू कर देना। अब क्या होता है, जब भी हम लोग रिवैल्यूएशन की बात करते हैं ना, एक पॉइंट बहुत अच्छे से ध्यान रखना, रिवैल्यूएशन ऑफ असेट और लाइबिलिटी के अंदर अकाउंटिंग एंट्री वही होती है जो हमने पिछले चैप्टर में सीखी थी। हमको बेसिक एंट्री तो पता है, पिछले चैप्टर में सीखा था, अगर असेट बढ़ता है, जैसे अगर असेट अगर इंक्रीज होगा तो असेट अगर इंक्रीज होता है तो डेबिट करते हैं, क्योंकि असेट का नॉर्मली डेबिट बैलेंस होता है। उसी तरह अगर लाइबिलिटी इंक्रीज होती है तो हमेशा क्रेडिट करते हैं। ये तो आपको आइडिया इलेवेंथ क्लास में ही पढ़ा है, अब मुंह मत बना सर इलेवेंथ का कंसेप्ट तो भूल गए, ठीक है ना। इलेवेंथ में नहीं पढ़ा तो बेटा पिछले चैप्टर में पढ़ा होगा, ठीक है ना। असेट अगर बढ़ेंगे तो डेबिट करेंगे, लाइबिलिटी बढ़ेगी तो क्रेडिट करेंगे। उसी तरह असेट अगर डिक्रीज होगा तो क्रेडिट करोगे और लाइबिलिटी अगर इंक्रीज होगी तो क्रेडिट करेंगे, ठीक है ना। तो अकाउंटिंग एंट्री लगभग लगभग पैटर्न तो वही चलेगा, लेकिन ये ध्यान रखना इस केस में जो भी आपका रिवैल्यूएशन का नेट इफेक्ट होगा, मतलब हमने रिवैल्यूएशन का फाइनल जो बैलेंस होगा वो बैलेंस या तो प्रॉफिट होगा या फिर क्या होगा, लॉस होगा। और वो प्रॉफिट और लॉस हमेशा ध्यान रखना एडजस्ट होता है कौन से पार्टनर्स में, ओल्ड पार्टनर्स में इन ओल्ड रेशियो। मेरी बात फिर से ध्यान देना, रिवैल्यूएशन अकाउंट का जो फाइनल बैलेंस होगा वो या तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, एंड that profit और loss will always be adjusted in old partners in old ratio. आई बात समझ में? मतलब रिवैल्यूएशन पे जो भी प्रॉफिट या जो भी लॉस होगा वो हमेशा ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में एडजस्टमेंट होगा। तो रिवैल्यूएशन हमेशा ध्यान रखना, जब भी कोई नया पार्टनर एडमिट होता है असेट और लाइबिलिटी को उनकी मार्केट वैल्यू पे लाया जाता है। असेट अगर बढ़ेगा तो डेबिट करेंगे, असेट अगर घटेगा तो क्रेडिट करेंगे, लाइबिलिटी अगर बढ़ेगी तो क्रेडिट करेंगे और लाइबिलिटी अगर घटेगी तो डेबिट करेंगे, ठीक है ना। तो उसी तरह ध्यान रखना, अगर असेट और लाइबिलिटी के जो फाइनल रिवैल्यूएशन का बैलेंस है वो या तो रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट होगा, रिवैल्यूएशन का लॉस होगा। प्रॉफिट होगा तो ओल्ड पार्टनर से कैपिटल बढ़ जाएगा ओल्ड रेशियो में, और लॉस होगा तो ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल कम हो जाएगा ओल्ड रेशियो के अंदर, ठीक है ना। कैसे अकाउंटिंग होती है देखो, मैंने पूरा आपको नोटिंग कर रखा है, आप लोग प्रॉपर में नोट करके समझ लेना, ठीक है ना। Now revaluation of assets and liabilities. At the time of admission of a new partner, asset and liability of the firm are revalued और रिवाइज। जब भी कोई नया पार्टनर एडमिट होगा तो असेट्स और लायबिलिटी पुरानी फर्म की क्या होती है, रीवैल्यू होती है, रिवाइज होती है at new value. The value of asset and liability are revise so that new partner does not get affect due to previous settlement. Revise क्यों करते ताकि नए पार्टनर को पुराने वाले लेन देन से कोई फर्क ना पड़े, ठीक है ना, क्योंकि फर्म रिकॉन्स्टिट्यूट हो चुकी है। The balance of revaluation account represent profit or loss on revaluation which is adjusted among old partners in old ratio. अब revaluation account पे जो बैलेंस होता है ना, वो रिप्रेजेंट करता है या तो प्रॉफिट या लॉस है रिवैल्यूएशन पे, जो एडजस्ट होता है ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो के अंदर, यह भी मैंने आपको बताया था। अकाउंटिंग एंट्री कैसे होगी रिवैल्यूएशन पे? मान लो असेट की वैल्यू बढ़ी या लाइबिलिटी की वैल्यू घटी, तो असेट की वैल्यू बढ़ने के लिए असेट अकाउंट डेबिट करेंगे और लाइबिलिटी को भी डेबिट करेंगे, क्योंकि असेट तो बढ़ रहा है और लाइबिलिटी कम हो रही है, ठीक है ना, टू रिवैल्यूएशन। ये एंट्री हमने लास्ट चैप्टर में भी देखी थी, ठीक है ना। For decrease in value of asset और increase in value of liability, asset अगर कम हो रहा है तो क्रेडिट करेंगे, असेट लाइबिलिटी अगर बढ़ रही है तो क्रेडिट करेंगे। तो revaluation account debit to asset to liability. मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, अगर असेट की वैल्यू बढ़ रही है, क्योंकि असेट हमेशा डेबिट से बढ़ता है, तो asset account debit to revaluation. Liability की वैल्यू कम हो रही है तो लाइबिलिटी कम करने के लिए हमेशा डेबिट करते हो, लाइबिलिटी टू रिवैल्यूएशन। उसी तरह मान लो असेट की वैल्यू कम हो रही है तो अपन असेट को क्रेडिट करेंगे, और लाइबिलिटी की वैल्यू बढ़ाना है तो क्रेडिट करेंगे उसको वापस, ठीक है ना। फिर उसके बाद कोई अनरिकॉर्डेड असेट है, मान लो ऐसे कोई असेट हमको मिल गया एडमिशन पे जो रिकॉर्ड नहीं किया, तो असेट बढ़ रहा है, तो अनरिकॉर्डेड असेट टू रिवैल्यूएशन, जितने असेट इंडिविजुअली नाम से हो जाएगी। इसी तरह मान लो कोई अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी तो रिवैल्यूएशन टू अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी हो जाएगी, ठीक है ना। अब क्रेडिट साइड अगर ग्रेटर है डेबिट साइड से, ये मैंने रिवैल्यूएशन अकाउंट का फॉर्मेट बना रखा है, मान लो ये टोटल ज्यादा है ये टोटल कम है, तो वो इंडिकेट क्या करता है, रिवैल्यूएशन पे प्रॉफिट। क्रेडिट साइड अगर ग्रेटर है डेबिट साइड से तो वो इंडिकेट करता है रिवैल्यूएशन पे प्रॉफिट। प्रॉफिट है तो ओल्ड पार्टनर्स में जाएगा ओल्ड रेशियो में, ये आपको मैंने बताया gain on revaluation old partners में ओल्ड रेशियो के अंदर, to partners capital old ratio में। एंट्री क्या हो जाएगी, revaluation to old partners capital in old ratio, revaluation to old partners capital old ratio के अंदर, ठीक है बेटा। इसी तरह ध्यान रखना, अगर डेबिट साइड ज्यादा है, ये वाली साइड ज्यादा है, ये वाली साइड कम है, तो वो इंडिकेट करता है लॉस ऑन रिवैल्यूएशन। तो loss on revaluation old partners में क्या होगा, डेबिट होगा टू रिवैल्यूएशन। तो ये वाली साइड अगर ज्यादा है और ये कम है तो ये लॉस होगा जो ओल्ड पार्टनर्स का डेबिट हो जाएगा, ठीक है ना। ये रिवैल्यूएशन अकाउंट का फॉर्मेट है, हर एंट्री की पोस्टिंग समझा देता हूं। जैसे फर्स्ट एंट्री है asset account debit liability to revaluation, इसकी पोस्टिंग ये बता रहा है असेट बढ़ने का लाइबिलिटी घटने का। तो देखो by asset increase in asset, by liability decrease in liability, ठीक है ना। नॉर्मल लेजर पोस्टिंग करिए। अब मेरे को बेटा ये नहीं बोल देना सर लेजर पोस्टिंग नहीं आती है, ठीक है ना, तो मैं मेरे हथियार डाल दूंगा यहाँ पर पे, ठीक है। अज्यूम कर रहा हूँ लेजर पोस्टिंग आती है आपको, ठीक है ना।
By asset increase, by liability decrease. उसी तरह अगर ये वाली एंट्री की पोस्टिंग करनी है तो टू असेट टू लाइबिलिटी, तो to asset decrease to liability increase, ठीक है। अनरिकॉर्डेड असेट है तो यहाँ पर बाय अनरिकॉर्डेड असेट हो जाएगी, अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी है तो टू अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी हो जाएगी। कोई पार्टनर को रेमुनरेशन देना है तो उसके अकॉर्डिंग एंट्री हो जाएगी। लॉस है तो कैपिटल कम करके टू रिवैल्यूएशन, प्रॉफिट है तो कैपिटल बढ़ा देंगे, ठीक है ना। तो ये एक बेसिक कंसेप्ट मैंने आपको बताया रिवैल्यूएशन के अंदर कि रिवैल्यूएशन मतलब असेट्स और लाइबिलिटी को रिवाइज करना नई वैल्यू पे। अगर असेट बढ़ाना है तो डेबिट करेंगे, लाइबिलिटी बढ़ानी है तो क्रेडिट, असेट कम करना है तो क्रेडिट, लाइबिलिटी कम करनी है तो डेबिट करेंगे, ठीक है ना। तो this is the basic concept of revaluation of assets and liability. Now अब देखो बेटा, एक बार हम लोग जो क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं रिवैल्यूएशन के, जो हमने कंसेप्ट डिस्कस किए, मैं इसमें जो अच्छे क्वेश्चन है वही करा रहा हूँ, बाकी सिंपल क्वेश्चन आराम से तुमसे हो जाएंगे। पहले मैं सॉल्व क्वेश्चंस ले रहा हूँ, इलस्ट्रेशन नंबर 35 ले रहा हूँ बुक का, revaluation of assets and reassessment of liability. Pass entry in firm journal for the following on admission of a partner. Admission पे आपको एंट्रीज करनी है, ठीक है ना। अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट एग्जिस्ट ऑफ 5000, इसको अकाउंटिंग करना है। अब अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट मतलब ये अपना असेट है और असेट है इसके अकाउंटिंग करना है, तो क्या एंट्री करेंगे, investment account debit to revaluation. तो मैंने एंट्री कर दी इन्वेस्टमेंट टू रिवैल्यूएशन, अमाउंट लिख दिया 5000, ठीक है ना। Unrecorded liability toward supplier 1500 are to be accounted. अब ये भी अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी है तो लाइबिलिटी बढ़ी मतलब क्रेडिट होगा, तो रिवैल्यूएशन टू क्रेडिटर्स 1500 से हमने एंट्री कर दी। Creditor of 600 will not be claim, not be claim मतलब अपनी लाइबिलिटी कम हो रही है, ठीक है ना, कम हो रही है तो creditor account debit to revaluation और उसको राइट बैक कर दिया हम लोगों ने, ठीक है। तो ये इलस्ट्रेशन नंबर 35 होता है, ठीक है ना। अब illustration number 36 quite a good question है और मेरा सजेशन है अगर आप ये क्वेश्चन अच्छे से कर लोगे ना, आपका काफी कुछ कंसेप्ट रिवैल्यूएशन क्लियर हो जाएंगे, ठीक है ना। Pass journal entry record the following transaction on the admission of Z as a partner in the journal of X and Y who are sharing profit in the ratio two is to three. Value of furniture is to be increase by 10,000. अब फर्नीचर इंक्रीज करना है तो अब बात बताओ क्या एंट्री होगी, फर्नीचर इंक्रीज करना है, असेट इंक्रीज करना है तो असेट इंक्रीज करना है तो furniture account debit to revaluation, entry कर दी फर्नीचर टू रिवैल्यूएशन, ठीक है ना। Next, the value of furniture is to be increase to 40,000। अब देखो बाय 10,000 दस हजार से बढ़ाना है, टू फोर्टी थाउजेंड मतलब 40,000 तक लेके जाना है, लैंग्वेज समझना। The value of furniture is to be increase to forty thousand, forty thousand, forty thousand तक लेके जाना है। अब बुक वैल्यू अभी कितनी है, 20,000 रुपए, तो 20 की चीज को अगर यहाँ बाय होता ना तो 40 से बढ़ाना है, यहाँ क्या है 2, मतलब 20 की चीज को 40 पर लेके जाना है, तो 20,000 से बढ़ाना है, तो 20,000 से बढ़ाना है तो फर्नीचर टू रिवैल्यूएशन, वापस द-, 20,000 से एंटर हो जाएगी furniture to revaluation 20,000 rupees, ठीक है ना। Next, The value of furniture is to be bought up to 120% of its value, मतलब उसकी जो वैल्यू उसको 120% तक लेके जाना है। अप टू मतलब 120% तक लेके जाना है। अगर यहाँ बोलते हैं ना is to be bought by 120% तो 120% से बढ़ाना है। यहाँ क्या बोल रहे हैं, फर्नीचर की वैल्यू 120% तक लेके जानी है, तो 50,000 के फर्नीचर को अगर 120% तक लेके जाना है तो सिंपल इंटू 1.2 कर दूं, मतलब 10,000 से बढ़ाना है, तो furniture account debit to revaluation आपकी 10,000 रुपए से एंट्री हो गई, ठीक है ना, मतलब 20% से बढ़ाना है, सिंपल सी बात है, ठीक है। अगला, stock is under valued by 10%। अब स्टॉक अंडर वैल्यूड हो रहा है 10% से। अब मेरे ख्याल से ये कंसेप्ट कुछ स्टूडेंट को कंफ्यूज कर सकता है। मैं इसके लिए ना आपको एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रहा हूं कॉस्ट, सेलिंग प्राइस और प्रॉफिट का। ये वैसे भी तुमको बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, अगर आपने 11th में नहीं पढ़ा है तो मेरा मस्त सजेशन है ये कंसेप्ट अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है ना। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, ये दोनों केस फोर्थ और फिफ्थ वाले, ऐसा नहीं समझना सिर्फ फोर्थ और फिफ्थ को समझने के लिए video हमको देखना है। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, तो वो आप जरूर देख लेना, ठीक है ना। ये video पूरा देखना, ये तुम्हारे लिए क्वाइट यूजफुल video रहेगा आगे वाले टॉपिक्स के लिए भी, ठीक है ना। कॉस्ट, सेलिंग प्राइस, प्रॉफिट का, तो stock is under valued by 10%, मतलब स्टॉक 10% से अंडर वैल्यूड है, मतलब ये जो स्टॉक है ना ये 90% के बराबर है। अब आपको ये आप बोल सकते हो सर 90% के बराबर कैसे हुआ, तो मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ ये video 10 मिनट लगेंगे इस video को देखने में, बट मैं आपको बोल रहा हूँ ये video अच्छे से देखना। यहाँ पे ये video मेरा ये वाला video पॉज कर देना और पहले ये video देख के फिर वापस इस, इस पे आना, ठीक है ना। तो stock under valued by 10% मतलब 18,000 खुद 90 के बराबर है, ठीक है ना, और 10% से अंडर वैल्यू है मतलब 18,000 अगर खुद 90 के बराबर है तो मतलब इंटू 10 कर दें, क्योंकि 10 से अंडर वैल्यू है तो 2000 से अंडर वैल्यू होता है, स्टॉक की वैल्यू हमको 2000 से बढ़ानी है, तो स्टॉक अंडर वैल्यू है मतलब कम वैल्यू किया तो 18,000 अपॉन 90 इंटू 100 2000 से बढ़ानी है। ये कंफ्यूजन आपको क्लियर हो जाएगा अगर आप कॉस्ट सेलिंग प्राइस प्रॉफिट का video देख लेंगे। अब ये दिमाग मत लगाना सर इससे क्या होगा, मैं, मेरा, मैं कह रहा हूं इसलिए देख लेना बस, ठीक है ना। 10 मिनट ऐसा समझना कोई अपन मूवी देख रहे हैं, आंख बंद करके देख लेना, पूरा अच्छे से देखना video, है ना, ठीक है। आगे से आगे आगे फॉरवर्ड भी मत करना इस video को, पूरा अच्छे से देखना video ये वाला, ठीक है। Stock is over valued by 10%, over value मतलब 10% से बढ़ा दिया है तो ये खुद 110 के बराबर है, ठीक है ना। तो 22,000 अपॉन 110 इंटू 100 मतलब कम करना पड़ेगा, तो रिवैल्यूएशन टू स्टॉक हम 2000 रुपए से कम करेंगे स्टॉक को, ठीक है ना। अगला, the market value of computer is 25,000। अब बुक वैल्यू 20,000 है, मार्केट वैल्यू 25 है, 5,000 से बढ़ाना है तो कंप्यूटर्स टू रिवैल्यूएशन हमने 5,000 से बढ़ा दिया इसको, ठीक है ना। अगला, machinery is taken by X for rupee 80,000। अब स्टूडेंट इस वाले केस में बुक वैल्यू 60,000 है, अब मशीन एक्स लेकर गया अस्सी हजार से, तो एक्स से पैसा लेना है। अब आपको एक चीज तो पता है, अपन कभी डायरेक्ट पैसा नहीं लेते, कैपिटल कम करेंगे, लेकिन पहले अपन रिवैल्यू करेंगे मशीन को, क्योंकि साठ वाली चीज वो कितने पे लेकर गया, अस्सी में, तो आप पहले बीस हजार रुपए मशीन की वैल्यू को बढ़ाओ। तो मशीन की वैल्यू को बढ़ाने के लिए एंट्री करोगे मशीन टू रिवैल्यूएशन, आपने एंट्री कर दी मशीन टू रिवैल्यूएशन ट्वेंटी थाउजेंड। फिर क्योंकि वो स्टॉक, अ, मशीन एक्स लेकर गया तो एक्स कैपिटल को कम करेंगे, तो एक्स कैपिटल टू मशीन, तो हमने एंट्री कर दी X capital to machine eighty thousand से। होप करता हूं ये एंट्री तुमको अच्छे से समझ आ गई होगी, ठीक है ना। One third of machine is taken by Y for thirty thousand and balance is revalued fifty seven thousand six hundred, book value seventy two thousand. ये केस समझ लेना, सेवेंटी टू थाउजेंड की मशीन है, अगर मैं इसका वन थर्ड करता हूं तो वन थर्ड आता है twenty four thousand. Seventy two thousand की मशीन है, उसका वन थर्ड करते हैं तो वन थर्ड आता है ट्वेंटी फोर थाउजेंड। तो one third of machine is taken by X for thirty thousand, मतलब चौबीस हजार रुपए की मशीन, चौबीस हजार रुपए की मशीन कितने पे लेकर गया एक्स, तीस हजार पे। मेरी बात फिर से ध्यान देना बेटा, सेवेंटी टू थाउजेंड की टोटल मशीन है, इसका वन थर्ड चौबीस हजार की मशीन एक्स कितने पे लेकर गया, तीस हजार पे। तो पहले तो अपने को छह हजार रुपए से मशीन की वैल्यू को बढ़ाना पड़ेगा। मेरी बात समझे आप, क्यों एक्स लेकर तीस हजार पे गया तो एक्स कैपिटल तो कम करेंगे और टू मशीन करेंगे तीस हजार, लेकिन इस मशीन को तीस हजार रुपए की रिकॉर्ड करने के पहले अपन मशीन को छह हजार रुपए से बढ़ाएंगे। तो पहली एंट्री करेंगे अपन मशीन टू रिवैल्यूएशन छह हजार रुपए से, और फिर एंट्री एक तो ये करेंगे। तो इसमें फर्स्ट केस में एंट्री तो होगी मशीन टू रिवैल्यूएशन, इनने डायरेक्ट बढ़ा दिया, मैं आपको दोनों, मैं आपको अलग-अलग बता देता हूं, ठीक है ना। तो आप एक तो एंट्री करो मशीन टू रिवैल्यूएशन, ये एंट्री करोगे पहले आप सिक्स थाउजेंड से, ठीक है, फिर करोगे एक्स कैपिटल टू मशीन, ये करोगे थर्टी थाउजेंड से। मैं अभी वन थर्ड की अकाउंटिंग बता रहा हूं, ठीक है ना। सेवेंटी टू थाउजेंड मशीन की बुक वैल्यू थी, उसका वन थर्ड ट्वेंटी फोर थाउजेंड लेकर गया थर्टी पे, तो पहले मैंने छह हजार की बढ़ा दी और फिर मशीन कम कर दिया, ठीक है। आगे क्वेश्चन ये बोल रहा है बैलेंस is revalued at fifty seven six hundred. अब बैलेंस कितने की मशीन बची, तो फोर्टी एट थाउजेंड की मशीन और बची है। अब बैलेंस कितने की मशीन बची है, सेवेंटी टू में से अगर ट्वेंटी फोर थाउजेंड गया तो अब फोर्टी एट थाउजेंड की मशीन बची है, जिसको अपन ने रिवैल्यू किया है सत्तावन हजार छह सौ पे। अड़तालीस हजार की मशीन को रिवैल्यू किया है सत्तावन हजार छह सौ पे, मतलब नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की वैल्यू बढ़ा दी हमने। मेरी बात समझे आप, अड़तालीस हजार की मशीन को रिवैल्यू किया है सत्तावन छह सौ, मतलब नौ हजार छह सौ की वैल्यू और बढ़ानी है। तो एक एंट्री और करेंगे मशीन टू रिवैल्यूएशन, और ये एंट्री 9600 से करेंगे। तो बुक ने क्या किया, इन दोनों को एक साथ ही एंट्री कर दिया। आप इन दोनों को जोड़ोगे ना तो 15,600 आता है। तो बुक ने एक साथ एंट्री कर दी है मशीन टू रिवैल्यूएशन 15,600 की। आई बात समझ में? और फिर एक्स कैपिटल एक्स ले गया, वाई ले गया, एक बार चेक कर लेते हैं। वाई लेकर गया 30, तो यहाँ एक्स की बजाय वाई हो जाएगा, सॉरी, ठीक है ना, इसके बाद वाई हो जाएगा, ठीक है। तो बाकी को रिवैल्यू कर दिया और ये अकाउंटिंग हो गई हमारी, ठीक है। तो एक entry Y capital to machine और एक मशीन टू रिवैल्यूएशन हो गया, ठीक है ना। Next, out of the amount of insurance premium which was debited to P and L, जो इंश्योरेंस प्रीमियम अपन ने पी एंड एल में डेबिट किया था, 5000 to be carry forward to next year, पांच हजार रुपए हमको नेक्स्ट ईयर कैरी फॉरवर्ड करना है। कैरी फॉरवर्ड करना है मतलब प्रीपेड इंश्योरेंस है, और प्रीपेड इंश्योरेंस अपना असेट होगा, तो असेट को क्रिएट करने के लिए डेबिट करें तो एंट्री हो जाएगी prepaid insurance account debit to revaluation, पांच हजार रुपए से एंट्री कर दी, प्रीपेड इंश्योरेंस टू रिवैल्यूएशन। अगला, एक्सपेंस और revaluation amounted to rupee five thousand paid by X. अब रिवैल्यूएशन खर्चा पांच हजार रुपए था जो एक्स ने पे किया, तो revaluation to X capital 5000, तो रिवैल्यूएशन टू एक्स कैपिटल आप देखो 5000 से ये एंट्री हो गई। A debtor whose due of 14,000 were written off as bad debt last year paid 10,000 in full settlement. अब एक डेटर था जिसका चौदह हजार रुपए बैड डेट राइट ऑफ कर चुके हो। अब ये ध्यान रखना, बैड डेट राइट ऑफ कर चुके हो और उसने दस हजार रुपए पे किया है, तो ये आपको बैड डेट रिकवर्ड है। तो नॉर्मल अपन इलेवेंथ क्लास में एंट्री पढ़ते हैं कैश टू बैड डेट रिकवर्ड, तो कैश टू बैड डेट रिकवर्ड, और क्योंकि ये हमारी इनकम हुई है तो हमने बैड डेट रिकवर्ड को वापस रिवैल्यूएशन में डाल दिया, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन नंबर अपना 36 कंप्लीट होता है, ठीक है। अपने लोग प्रैक्टिस करना, फिर भी डाउट हो तो मेरे को व्हाट्सअप कर देना, ठीक है बेटा। अब हम लोग एक क्वेश्चन और करेंगे, बट अनसॉल्व क्वेश्चन करेंगे अब हम लोग एक और, और अनसॉल्व क्वेश्चन में आपको एक क्वेश्चन अच्छा है जो मैं आपको मेन करा रहा हूं, बाकी आप लोग आराम से कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा डेटर्स का एडजस्टमेंट आपको समझा देता हूं, ठीक है ना। क्वेश्चन 52, 53 ये दो मैं करा देता हूं, फिर मेरे को और लगता है तो मैं और क्वेश्चन आपको बता देता हूं, ठीक है ना। Now X and Y are partners in a firm sharing profit in the ratio three to two. X और वाई दो पार्टनर्स हैं, प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं थ्री टू टू में। They admitted Z for one four share. At the time of admission of Z, debtors and provision for doubtful debt existed at 76 and 8. Z को एडमिट किया वन फोर शेयर के लिए, जब Z को एडमिट किया तो डेटर्स छिहत्तर हजार के थे और प्रोविजन छह हजार का था। 6000 ऑफ डेटर प्रूव्ड बैड, अब 6000 के डेटर तो बैड डेप्ट हो चुके हैं। A provision of 5% is to be created on debtors for doubtful debt, pass necessary journal entries. ठीक है, क्वेश्चन फिर से रीड करते हैं। एक्स और वाई दो पार्टनर्स है, प्रॉफिट शेयर करने थ्री टू टू में, जेड को एडमिट किया वन फोर शेयर के लिए। जेड को जब एडमिट किया तो डेटर और प्रोविजन था 76 और 8, 6000 के डेटर बैड हो गए, प्रोविजन 5% और बनाना था डेटर डाउटफुल के लिए, पास नेसेसरी जर्नल एंट्री। पता है ये वाला बच्चों उसको स्टूडेंट को अच्छे समझ में आ जाएगा जिसने इलेवेंथ क्लास में ना प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट का कंसेप्ट अच्छे से पढ़ा है। अब अगर आप वापस मुंह बनाओ और ये बोलो सर ये तो हमने पहली बार पढ़ा है, तो फिर आप परेशानी में आ जाओगे, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन 52 को मैं सॉल्व कर देता हूं, लेकिन मैं आपको एक क्वेश्चन और कराता हूं, मेरे को अच्छा अभी दिख रहा है फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, थोड़ा सा डेटर कंसेप्ट है, मैं करवा देता हूं ताकि फिर मैं 52 क्वेश्चन करा दूंगा, ठीक है ना।
एक्स एंड वाई पार्टनर्स है, प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं थ्री टू टू में। जेड को एडमिट किया पार्टनर पे और नया रेशियो हो गया three to two to one, वो तो ठीक है। एडमिशन ऑफ जेड पे डेटर और प्रोविजन था पचास हजार और पांच हजार, मतलब डेटर पचास हजार था और प्रोविजन पांच हजार का था। ऑल डेटर्स आर गुड। अब क्वेश्चन बोल रहा है सारे डेटर्स सही हैं, तो ऑब्वियसली बात है मतलब प्रोविजन रिवर्स करना है हमको। तो प्रोविजन को रिवर्स करने के लिए एंट्री क्या करेंगे, हमको डेटर्स बढ़ाने हैं सिंपल। तो इस केस में आप एंट्री करोगे provision for doubtful debts to revaluation. आप एंट्री कैसे करोगे, provision for doubtful debts to revaluation, ये एंट्री कर दोगे आप फाइव थाउजेंड से, ठीक है ना। सिंपल आपको प्रोविजन को खत्म करना है, ठीक है, क्योंकि डेटर्स सारे गुड हैं, ठीक है ना। पास जर्नल एंट्री सिर्फ एक एंट्री करनी है हमको, ठीक है बेटा। अब मैं आ जाता हूं डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर 52 पे। मैं आपको क्वेश्चन 51 और करा देता हूं एक बार, मेरा मन नहीं मान रहा 51 और करा देता हूं मैं, ठीक है ना। एक्स एंड वाई पार्टनर्स है, प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं थ्री टू टू में। एडमिट किया Z as a partner for one four share. At the time of admission of Z investment appeared at eighty thousand. अब इन्वेस्टमेंट कितने पे चल रहा है, अस्सी हजार रुपए पे इन्वेस्टमेंट चल रहा है। Half of investment to be taken by X and Y in their profit sharing ratio at book value. Remaining investment were valued at fifty thousand. Pass necessary journal entries. ठीक है बेटा, तो क्वेश्चन मैं फेयर नहीं कर रहा हूं, मैं डायरेक्ट आपको समझा रहा हूं। देखो टोटल इन्वेस्टमेंट अपने को क्वेश्चन बोल रहा है एटी थाउजेंड का है, ठीक है ना। इस एटी थाउजेंड में आधे इन्वेस्टमेंट, आधे मतलब चालीस हजार के इन्वेस्टमेंट तो एक्स और वाई लेकर गए उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो अगर देखें तो वो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है इनका थ्री टू टू, ठीक है। और बाकी चालीस हजार के इन्वेस्टमेंट को अपन ने रीवैल्यू कर दिया है पचास हजार रुपए में। बाकी चालीस हजार के इन्वेस्टमेंट को आपने रीवैल्यू कर दिया है पचास हजार रुपए पे। तो अब मेरे को एक बात बताओ, अगर हमने चालीस हजार के इन्वेस्टमेंट को रीवैल्यू कर दिया है पचास हजार पे, तो इन्वेस्टमेंट दस हजार से बढ़ा दें। तो इसकी तो एंट्री करेंगे investment account debit to revaluation, investment to revaluation, और वो एंट्री करेंगे टेन थाउजेंड से, जो अपने को बाकी हाफ बढ़ाना था। और जो एक्स और वाई थ्री टू टू में लेकर गए, इससे उनका कैपिटल कम कर दें, एक्स कैपिटल वाई कैपिटल, क्योंकि वो बुक वैल्यू पे लेकर गए तो रिवैल्यूएशन कुछ करना ही नहीं है हमको। चालीस हजार इसको थ्री टू टू में डिवाइड कर दो तो वो आएगा चौबीस हजार और सोलह हजार रुपये, ठीक है ना। तो एक एंट्री तो आपकी ये हो जाएगी और एक एंट्री आपकी बाकी इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने की हो जाएगी, ठीक है बेटा। Now coming to next question number 52, मैं फिर से पढ़ देता हूँ। एक्स और वाई पार्टनर्स है थ्री टू टू में, जेड को एडमिट किया वन फोर शेयर के लिए। एडमिशन पे डेटर्स 76 थे और प्रोविजन 8 का था। 6000 डेटर बैड हो गए, प्रोविजन 5% वापस बनाना है, डेटर्स पे जर्नल एंट्री पास करनी है। मैं आपको फिर बता रहा हूं, देखो ये क्वेश्चन उसको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा जिसने 11 में प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट अच्छे से पढ़ा और अभी तक याद है। अगर आप ऐसा सोचते हैं सर हमको प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट तो नहीं आता, बट ये क्वेश्चन कुछ जादू मंत्र छू आप छड़ी उड़ी लगा के समझा दो तो मेरे लिए बहुत मुश्किल है। मैं क्वेश्चन आपके सामने सॉल्यूशन कर देता हूं, बट मैं आपको फिर बोल रहा हूं, अगर आपने इलेवेंथ को अच्छे से नहीं पढ़ा है डेटर डाउटफुल डेट का तो दिक्कत करेगा ये क्वेश्चन, ठीक है ना। और आप मुझसे व्हाट्सएप पूछोगे तब भी मैं आपको समझा नहीं पाऊंगा, ठीक है। तो इलेवेंथ नहीं पढ़ा है तो अभी इस क्वेश्चन को एक बार समझ लो, बट देखो आप कोशिश करना समझने की, नहीं हो तो मेरे को बताना, मैं कोशिश करूंगा आपको समझाने की, ठीक है ना बेटा।
अब देखो बेटा जो क्वेश्चन है ना, उसमें क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं थ्री टू टू में, जेड को एडमिट किया वन फोर शेयर के लिए। एडमिशन पे डेटर्स और प्रोविजन 76 और 8 थे। इसका मतलब अपने पास डेटर 76 थे और अपने को क्योंकि डाउटफुल था इसलिए ऑलरेडी अपन 8 का प्रोविजन बना चुके थे। हमेशा एक बात ध्यान रखना कि प्रोविजन का बैलेंस क्रेडिट होता है। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको समझ में वापस आ जाए, नहीं समझा हो तब भी आपने, ठीक है ना। प्रोविजन का बैलेंस क्रेडिट होता है तो अगर ओपनिंग प्रोविजन क्रेडिट होता है, मतलब इनने क्या किया, पहले से प्रोविजन बना दिया 8000 को लग रहा था डाउटफुल हो सकता था। आगे जाके पता चला कि 6000 ऑफ डेटर प्रूफ बैड। अब 6000 रुपए के डेटर बैड डेप्ट हो गए तो अपन बैड डेप्ट को राइट ऑफ करेंगे। तो मैंने क्या किया, मैं सबसे पहले अगर बैड डेप्ट की एंट्री करता हूं तो मैंने एंट्री करी होगी बैड डेप्ट टू डेटर। मैं एंट्री कैसे करूंगा, बैड डेप्ट टू डेटर, और वो एंट्री कितने से करूंगा, 6000 रुपए से। मेरी बात फिर से ध्यान देना, 6000 के डेटर बैड डेप्ट हो गए, मैंने एंट्री करी बैड डेप्ट टू डेटर कितने रुपए, 6000 से। अब क्योंकि बैड डेप्ट मेरा क्या है, लॉस है, तो इसको राइट ऑफ कहां से करेंगे अपन, ऑब्वियस सी बात है आप बोलोगे सर इसको राइट ऑफ पीएनएल से करेंगे। अब बेटा मेरे ख्याल से आपने ये इलेवन में पढ़ा होगा, अपन पीएनएल में टू बैड डेप्ट लिखते थे, लेकिन यहां पर क्योंकि प्रोविजन चल रहा है तो इसको राइट ऑफ प्रोविजन से करेंगे। तो अगली एंट्री क्या करेंगे, provision for doubtful debt to bad debt, और वो कितने से करेंगे हम लोग, 6000 रुपए से। पहली एंट्री हमने बैड डेप्ट के लिए करी, अगली हमने प्रोविजन को राइट ऑफ करने के लिए करी, provision for doubtful debt to bad debt 6000 रुपए से। अब आप मेरे को एक बात बताओ, अपन ने प्रोविजन को राइट ऑफ किया, लेकिन प्रोविजन को राइट ऑफ कहां से किया अपन ने, बैड डेप्ट से, तो हमने एंट्री करी provision for doubtful debt to bad debt, ठीक है। अब प्रोविजन 8000 का था, जिसमें से प्रोविजन कितने का कंज्यूम हो गया, 6 का। क्वेश्चन आगे हमको ये बोल रहा है कि provision 5% is to be created और डेटर फॉर डाउटफुल डेट, आपको 5% का प्रोविजन और बना के रखना है डेटर्स के ऊपर। अब अगर 5% का प्रोविजन और बना के रखना है तो 76,000 में से जो डाउटफुल जो खत्म होगा उसको तो माइनस कर दिया, मतलब 70,000 पे मेरे को 5% का प्रोविजन और चाहिए, मतलब 3,500 रुपए का मेरे को प्रोविजन में बैलेंस वापस चाहिए। तो बैलेंस वापस चाहिए मतलब मेरे को क्रेडिट बैलेंस चाहिए क्लोजिंग, तो टू बैलेंस सीडी करूंगा प्रोविजन अकाउंट में 3,500, तो डिफरेंस रिवैल्यूएशन से आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन मैंने सोल्यूशन कर रखा है, आप ध्यान से समझना। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट का ओपनिंग बैलेंस मैंने 8000 लिख दिया, क्योंकि क्रेडिट बैलेंस होता है तो ओपनिंग बैलेंस हमने पहले से लिखा हुआ 8000 रुपए, ठीक है ना। फिर हमको क्वेश्चन क्या बोल रहा है आगे, इधर से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, मैं 50 सेकंड इधर से लिख रहा हूं, ठीक है ना। आप लोग ये वाला पार्ट नहीं देखना, ये पार्ट काम का नहीं है आपके, ठीक है। 50 सेकंड क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहले मैंने बैड डेप्ट की एंट्री कर दी, बैड डेप्ट टू डेटर 6000 रुपए, ये एंट्री समझ आ गई होगी, नॉर्मल बैड डेप्ट की एंट्री करी मैंने, ठीक है ना। फिर बैड डेप्ट को क्योंकि राइट ऑफ करना है तो राइट ऑफ हम लोग पीएनएल से नहीं करेंगे। क्यों पीएनएल से नहीं कर रहे, क्योंकि ये हमारा, हमारे पास ऑलरेडी प्रोविजन चल रहा है। तो इस बैड डेप्ट को हमने राइट ऑफ कहां से किया, प्रोविजन से राइट ऑफ किया, तो provision for doubtful debt to bad debt. तो इसका मैंने क्या किया, ये वर्किंग नोट में अकाउंट बना दिया है मैंने, ठीक है ना। ये अकाउंट की क्वेश्चन में नीड नहीं है, बट वर्किंग नोट में अकाउंट बना रखा है मैंने। तो इसको राइट ऑफ किया टू बैड डेप्ट किया। फिर हमको वापस पाँच परसेंट का प्रोविजन मेंटेन करना है तो फर्दर प्रोविजन नीडेड कितना है, सेवेंटी सिक्स माइनस सिक्स जो बैड डेप्ट हो चुका है, पाँच परसेंट साढ़े तीन, तो क्लोजिंग क्रेडिट बैलेंस इतना चाहिए। मतलब मेरे को रिवैल्यूएशन से कितना लेना रहा, फिफ्टीन हंड्रेड का मेरे को रिवैल्यूएशन से और लेना रहा, या पीएनएल हम लोग इलेवन में पीएनएल करते थे या रिवैल्यूएशन हो जाएगा, मतलब इतना हमको लॉस और बुक करना रहा है, ठीक है ना। तो बाय रिवैल्यूएशन फिफ्टीन हंड्रेड से हमको कर देंगे, ठीक है ना। तो एक एंट्री हो जाएगी revaluation to provision for doubtful debt पंद्रह सौ रुपये, ठीक है बेटा। तो ये अपना क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू होता है। मेरे ख्याल से ये थोड़ा और ज्यादा बेटर उनको अच्छे समझ आएगा जिनको प्रोविजन कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है, ठीक है ना। Coming to next question number fifty three, fifty three वैसे क्वाइट सिंपल क्वेश्चन है। एडमिशन पे ये करना है, टेन परसेंट डेटर पे बनाना है तो पचास हज़ार पे टेन परसेंट बनाना है तो रिवैल्यूएशन टू प्रोविजन हो जाएगा पाँच हज़ार रुपये। क्रेडिटर को राइट बैक करना है तो क्रेडिटर कम करना है, क्रेडिटर टू रिवैल्यूएशन बिल्डिंग को, ये तो ये क्वेश्चन तो तुम लोग आराम से कर सकते हो, ठीक है ना। ये मैं होमवर्क में छोड़ रहा हूँ, ये आप लोग आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक ओवरऑल कंसेप्ट हमने डिस्कस किया रिवैल्यूएशन का। वैसे हम लोग रिवैल्यूएशन कंसेप्ट को आगे जब बैलेंस शीट प्रिपरेशन सीखेंगे ना, जस्ट अब रिजर्व वाले टॉपिक के बाद वाला जो video होगा उसमें हर क्वेश्चन में लगभग लगभग रिवैल्यूएशन आने वाला है, ठीक है ना। तो इसलिए क्वेश्चन को, टॉपिक को अच्छे से समझ लेना। Still if you have doubt आप मेरे को मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मेरे को कॉल कर देना, मेरे को व्हाट्सअप कर देना, मैं कोशिश करूंगा आपके डाउट सारे सॉल्व कर दूं, ठीक है बेटा। चलो, thank you all of you.